Hello everyone, welcome back to my channel आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि average speed के topic से जो question पूछे जाते हैं exam के अंदर वो काफी tough होता है, उसे solve करने में formula यूज़ करना होता है लेकिन आपके लिए ऐसा trick लेकिया है कि बिना formula से आप उसे solve कर पाओगे लेकिन उससे पहले आपको बताना चाहूँगा देखिए average के बहुत सारी वीडियो में बनाया है मैंने अगर वो सारी वीडियो को आपने नहीं देखा है तो वीडियो के description में link दे दिया हो मैं तो चलिए दोस्तों आपके साम में देखिए पहला sum लेकिया हो देखिए यह वाला sum लेकिया हो काफी important sum में देखिए क्या दिया है यहां पर देखिए A train travels from A to B at a rate of 20 km per hour and from B to A at a rate of 30 km per hour What is the average speed of the whole journey आपको समझा तो हो देखिए डाइराम समझा तो हो देखिए एक journey किया हो देखिए A से लेकर B तक जाने के लिए उसमें speed जो use किया वो 20 km per hour की speed में गया यहां 20 km per hour लिख दिया हमें उसके बाद ही क्या बोला है यहां पर देखिए B से लेकर A तक जाने में उसमें speed कितना लगाया देखिए 30 km per hour की speed में गया मतलब B से लेकर A तक जाने के लिए उसने 30 km पर आर की स्पीड लगाया ये clear हो गया अब देखिए distance कहा है तो distance निकालेंगे क्या करेंगे देखिए इन दोनों का LCM निकालेंगे जब LCM निकालोगे आप तो answer आएगा आपका 60 आएगा वो क्या बन जाएगा आपका distance बन जाएगा अब ध्यान देखिए देखिए यहाँ पर 20 के table में 60 लाना हो तो क्या multiply करेंगे देखिए 23's आ 60 हो जाएगा उसी तरह 30 के table में 60 लाना हो तो 30 multiply 2 करो गया आप तो आपका 60 आ जाएगा ये clear हो गया देखिए formula set हो गया ये हमारा हो गया distance हो गया ये हमारा देखिए time हो गया और ये हमारा देखिए speed हो गया clear हो गया देखिए अब क्या करेंगे देखिए हमें निकालना है average speed निकालना है तो यहाँ पर मैं देखिए average speed निकालने जा रहा हूँ मैं clear हो गया, formula क्या होगा, देखिए, distance upon time हो गया, यह formula है, लेकिन आपको यह formula में confusion है, अगर, कि distance equal to क्या होगा, time equal to क्या होगा, speed equal to क्या होगा, यह सब सेखिने के लिए, वीडियो के end तक देखिए, एक ऐसा short trick दोंगा, आपको lifetime भूलने की कोशिस करोगे न, अगर तो भी भूल लिखा होगे, ऐसा trick लेकिया होगा आपके लिए, तो इस वीडियो के end में आपको सिखा दूँगा, मैं कि formula कैसे याद रखते हैं, अब देखिए, distance देखिए, d देखिए, यहाँ पर, आप distance क्या होगा, 60 है, यहाँ पर 60 लिख दिया मैंने, उसके बाद देखिए, time कहा है, देखिए, 3 plus 2, 5 आपका time होगा, लेकिन देखिए, यहाँ distance 60 नहीं होगा, क्योंकि देखिए, A से लेके B गया, फिर B से लेके A गया, दो बार हुआ है, तो क्या होगा, देखिए, 2 multiply करेंगे, तो 5, 12, 60 हो जाएगा, 12, 2, 24 हो जाएगा, देखिए, यहाँ पर answer आगया, आप देखिए, आपके सामने बहुत जादा important sum लेकिया हो, देखिए, कैसे solve करोगे, ऐसे sum अगर exam में आ जाए तो, यहाँ पर क्या दिया है, देखिए, A man travels from A to B at the rate of 20 km per hour, तो यहाँ पर लिख लेता हो, देखिए, A से लेकर B तक जाने में, उसने speed जो use किया, वो 20 km per hour की speed में य गया हो, मतलब B से लेकर A पर आने के लिए, उसने speed कों सा use किया, देखिए, 30 km per hour की speed में आया, देखिए, तो यहाँ पर 30 लिख देता हो, उसके बाद देखिए, क्या होगा हो, देखिए, and he again traveled A to B, मतलब फिर से देखिए, A से B तक गया हो, कितने speed में गया, देखिए, 40 km per hour की speed में गया है, कर क्या रहा है, पता हैं देखिए, A से B, फिर B से A, पता नहीं क्या कर रहा है, और रित्ति का गाना याद आ गया, इधर चला, उधर चला, पता ने कहां चला, लिए कोई बात नहीं, exam में SSM आते हैं, हमें करना होगा, तो कोई बात नहीं चलीं, solve करते हैं, देखें, यहाँ पर क्या हो गया, अब यह 3 को अगर जब LCM निकालोगे आप, तो क्या आएगा, आपका 120 आएगा, clear हो गया, अब क्या करोगे, देखिए, अब 20 के table में आपको 120 लाना है, तो 26 क्या करना होगा, 120 होगा, यह clear हो गया, उसके बाद देखिए, 30 के table में, अगर 120 लाना हो, तो 34 होगा, 120 होगा, उसी तरह देखिए, 40 के table में 120 लाना हो, तो 40 को आपको 3 से multiply करना होगा, जिससे क्या होगा, 120 आजाएगा, यह clear हो गया, यह आपका distance हो गया, यह आपका time हो गया, यह आपका speed हो गया, निकालना क्या है, हमें देखिए, average speed निकालना है, तो यह यहां पर A और S लगा देता हूँ, अब देखिए, distance यहां पर लिख देता हूँ, उसके नीचे क्या लिखूँगा, मैं, मैं time लिखूँगा, अब देखिए, यहां पर क्या हुआ, देखिए, एक distance A, यह दिस्टेंस A, और यह हुआ, बनला एक, दो, तीन बार हुआ, तो क्या 10 हो गया, और 10 प्लस 3 कितना हो गया, 13 हो गया, अब इसे solve कैसे करेंगे, देखिए, 120 multiply 3 करोगे, तो 12 3 से कितना होगा, 36 होगा, एक जुरा के चिपक जाएगा, answer हो गया, ऐसे easily solve कर सकते हो, अब देखिए, यहां पर 13 लिखता हूँ, तो 13 किलो मेटर पर आर, लेकिन यह option में ह 26 लिखो गया, यहां पर, देखिए, इसको में solve करता हूँ, 6 में 6 गया, 0 हो गया, 3 में 2 गया, 1 और यहां पर 100 हो गया, 10 नीचे उता लिया, 13, 7 जा कितना होता है, 91 होता है, और नीचे आप देखोगे, answer क्या होगा, आपको 9 आएगा, अब क्या करोगे, यहां पर देखिए, आपका right answer आगया, तो ऐसे difficult sum को इस तरह से आप easily solve कर सकते हो, उम्मिद करता हूँ कि यह आपको पसंद आया होगा, चलिए और एक sum लेकिया आप सभी के सामने, चलिए शुरू करते हैं, लेकि उससे पहले अगर आपने screenshot लेना चाहाँ तो screenshot ले लिजी आप, चलिए शुरू तो देखना देखिए, इसमें क्या दिया है, a man covers first 80 km with a speed of 10 km per hour, इसमें कोई changes है, इसमें distance already दिया है, तो आप देख सकते हो जो distance दिया है, यहाँ पर 80 km distance दिया है, उसके बाद दिया है, speed जो है, वो यहाँ पर 10 दिया है, तो यहाँ पर मैं D लिक लेते हैं, जिसे पता मुझे यह distance है और यह जो दिया हुआ यह हमारा speed है clear होगे आगे बढ़ते देखिए उसके बाद देखिए और एक देखिए यहाँ पर क्या लिखा है next 60 km next 60 km distance है हमारा उसे कितनी speed में चलाया देखिए उसने cover किया 12 km per r की speed मतला यहाँ पर मैं 12 लिख लेता हूँ उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है 70 km और एक distance है और एक distance है जो 70 km है with a speed of 10 km per r देखिए यहाँ पर speed जो है 10 km per r की speed में देखिए यह distance अलग-अलग distance है यह क्यों लेकर आए उसम देखिए इसमें confusion नहीं रहे हमें क्या करते हैं देखिए तीन चीज़ दिया है तो हम लिखते थे यहाँ पर average speed equal to distance upon time में यहाँ पर 3 multiply करते थे वो कैसा sum होता है देखिए a to b b to a एक distance और वहाँ आसी वापिस आना तब आप 3 multiply करते थे जो distance एक जैसे distance होते थे यहाँ को distance दिया है वो अलग-अलग distance दिया है तो multiply 3 बिलकुल नहीं करेंगे यही चीज़ सिखाने के लिए मैं यह sum लेका हूँ कि कोई भी confusion नहीं रहे आपके दिमाग में देखिए अब start करते अब देखिए distance हो गया, यह मेरा क्या हो गया, speed हो गया हमें क्या चाहिए देखिए यह distance का formula यहां से मिल जाएगा time कहा से लिख्या हो गया, तो क्या करेंगे, कि 10 के table में 80 का अब आएटी का आएगा, 10 8 जा 80 हो जाएगा, 12 5 जा 60 हो जाएगा और 10 7 जा कितना होगा, 70 हो जाएगा, यह clear हो अब क्या करेंगे देखिए इन सब को प्लस कर देगे देखिए 8 प्लस 6 कितना ओगा 14 होगा और 14 कितना होगा 14 प्लस 7 21 हो गया तो आप 21 यहां पर लिख लोगे और 0 जो शाइड पे था उसे चिपका लोगए ऐसे आप सॉल्व कर सकते हो अब देखिए अब टाइम केसे निकाल होगा 10 होगा और 1 का हाफ कितना होगा 0.5 होगा मतला आंसर कितना होगा आपका 10.5 हो जाएगा इस तरह से आप इसको solve कर सकते हो आपका option number B जो है आपका right answer है इसको आप reduce कर सकता है ऐसे भी कर सकते हो कोई problem नहीं है आपको sort का trick सिखाया मैंने 21 का आधा कर दो 10.5 आ जाएगा clear हो गया है तो option B आपका right answer आ गया है तो ये था हमारा इस वीडियो में हर एक सम को सिखा दिया मैंने एक चीज बाग की है जो आपको मैं promise किया था first sum में कैसे आप distance time और speed के formula को long term तर याद कर सकते हो वो मैं सिखाये जा रहा हूं चलिए 200 आपको मैं सिखाये जा रहा हूं किस तरह से आप time distance और speed के formula को long term तर याद कर सकते हो बिना कोई confusion के भूलना भी चाहोगे तो भूल नी पाओगे ऐसा एक trick लेके है और देखिए क्या करोगे देखिए कहानी सुनिये देखिए ये वीडियो पहला बना चुका हो मैं कहानी अभी सुना रहा हूं आपको देखिए कहानी कहानी कहा देखिए एक जंगल में एक बच्चा जा रहा अब आपको देखिए क्या है तो हात में एक डंडा था उसको trick याद आया तरकीब याद आया ट्रिक कहा है देखिए डंडा मारो साप पे formula हो गया है देखिए बताता हूं तरकीब मतलब trick हुआ T लिख दिया मैंने dंडा देखिए D4 डंडा डंडा किस पे मारा साप पे मारा formula बन गया देखिए D4 time हो गया D4 distance हो गया और S4 क्या हो गया speed हो गया इस तरह सर time का formula याद हो गया अब आप बोलो के speed का formula कैसा होगा देखिए तो speed के लिए मैंने यहाँ पे S लिख दिया मैंने और T इसके place में चला जाएगा तो देखिए distance upon time ये speed का formula हो गया अब बोलो के सर distance कैसा निकालो के देखिए तो आप यहाँ पे D लिखोगे ये S जो है divide में है ये इधर जाएगा तो multiply हो जाएगा तो D equal to T multiply by S कर दोगे तो इस तरह से आप एक कहानी से बिना कोई confusion के ऐसे formula को याद कर सकते हो आप तो उमीद करता हूँ ये वीडियो को पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो like किये बिना मत जाएगा चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लिजिए साथ बेल आइकन दबा दीजिए और जब बेल आइकन अगर ये सब कर दिया आपने तो बिना रुकाओट के जो भी वीडियो में बनाऊंगा मैं वह आप तक पहुंच पाएगा तो इस वीडियो को जादा जादा सेड़ कीजिए अपने ग्रूप के अंदर तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए ऐसे प्यार देते रहिए सीखते रहिए सिखाते रहिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए दुआ में याद रखना अला हुपीज